हेलो दोस्तों, rozgarhind में आपको स्वागत है। मैं हूं रिजवान और आज एक ऐसा टॉपिक लेके आया हूं जो कैंडिडेट्स के लिए बहुत बड़ा समाधान है। जो लोग सऊदी अरब जाते हैं या किसी भी कंट्री में जॉब के लिए जाते हैं, उनके साथ एक प्रॉब्लम क्रिएट होती है कि कौन सी अच्छी कंपनी है और किस कंपनी में जाया जाए। तो आज इस बात पे हम डिस्कस करेंगे कि आखिरकार जो एजेंसीज हैं वो कैसे आपको जो कंपनीज शेयर करती हैं, रिक्वायरमेंट शेयर करती हैं, तो आपको पहचानना कैसे है, और जो कैंडिडेट्स हैं कि आखिरकार कैसी कंपनी आपके पास में होनी चाहिए, कैसी कंपनी में आपको जॉब अप्लाई करनी चाहिए, कैसी कंपनी में आपको काम करना चाहिए। क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जो मुसस्सा और शिरका और सप्लायर कंपनी में डिफरेंस नहीं पता कर पाते हैं कि आखिरकार क्या है। अगर किसी को बता दिया जाए कि मुसस्सा कंपनी है तो बहुत सारे कैंडिडेट्स कहते हैं कि नहीं, अच्छी कंपनी नहीं है, जबकि ऐसा नहीं है। मैं आपको ये भी बताऊंगा क्यों नहीं है। तो आखिरकार आपको पहचानना कैसे है कि कौन सी कंपनी अच्छी होगी, कौन सी कंपनी खराब होगी, किस कंपनी में जाना चाहिए, किस कंपनी में नहीं जाना चाहिए, और सप्लायर, शिरका और मुसस्सा में आखिरकार डिफरेंस क्या होता है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि अगर हम इंडिया में हैं तो हम यहाँ के एग्जाम्पल लेके चलते हैं कि इंडिया में भी आपने बहुत सारी ऐसी कंपनीज देखी होंगी जिसको बोलते हैं कॉर्पोरेट कंपनी में काम करता है। मतलब अगर कॉर्पोरेट कंपनी में कोई एम्प्लॉय काम करता है तो इसका मतलब वो बहुत बड़ी कंपनी में काम करता है और बहुत अच्छी कंपनी में। मतलब यह है कि कॉर्पोरेट कंपनी का मतलब यह है कि इंटरनेशनल लेवल पर उसके ब्रांचेज होंगी, और या तो वो कंपनी किसी बाहर की कंट्री की है और वो यहाँ पे इंडिया में आके उन्होंने एक नया ऑफिस सेटअप कर रखा है। It means that वो कॉर्पोरेट कंपनी है और जो वहाँ पर काम करता है उसके लिए एक अच्छी बात यह है कि उसको सैलरी ऑन टाइम मिल जाती है। अगर कंपनी में दिवाला नहीं हुआ, जिसको बोलते हैं रिसेशन जब आ जाता है तो कंपनी बंद हो जाती है, तो वो चाहे बड़ी कंपनी कॉर्पोरेट हो या छोटी कंपनी हो वो भी बंद हो जाती है। तो जैसे कॉर्पोरेट की हम बात करें तो जो कॉर्पोरेट हो गया, प्राइवेट लिमिटेड हो गया और ये मुसस्सा हो गया। तो यहाँ पे इस बात का आप समझ लीजिए कि बहुत सारी सऊदी में भी इस तरह की कंपनी होती हैं कि जो प्राइवेट लिमिटेड भी हैं और गवर्नमेंट प्रोजेक्ट भी हैं और सप्लायर भी हैं, मुसस्सा भी हैं। तो जब मार्केट में आपको शिरका लिख के आता है कि शिरका कंपनी है, तो बहुत सारे जो कैंडिडेट्स होते हैं वो खुश हो जाते हैं कि ये शिरका कंपनी है। लेकिन मैं आपको बता दूं, किसी कंपनी का नाम नहीं लूंगा, बहुत सारी ऐसी शिरका कंपनी है जो बहुत बड़े लेवल पे सप्लाई करती हैं, जो सप्लायर हैं। तो शिरका कंपनी का मतलब ये नहीं होता है कि वो कॉर्पोरेट कंपनी हो गई, ये बहुत बड़ी कंपनी हो गई। और शिरका कंपनी का मतलब ये भी नहीं होता है कि नहीं कोई भी शिरका कंपनी सप्लायर ही हो सकती है। तो आपको इस बात को समझना है कि जो कॉर्पोरेट कंपनी यहाँ पे होती हैं, जो प्राइवेट लिमिटेड और सोल प्रोप्राइटर होते हैं, मतलब सोल प्रोप्राइटर किसी एक बंदे ने कंपनी स्टार्ट की है और वो कंपनी एक बंदे ने स्टार्ट करके बहुत सारे लोगों को हायर कर रखा है। एक जो मालिकाना हक है वो किसी एक इंसान के पास में है। लेकिन जो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी होती है उसके पार्टनर होते हैं, उसमें कम से कम मिनिमम दो पार्टनर होने चाहिए। तो उसका मतलब उसमें हिस्सेदारी रहती है, उसमें बहुत सारे लोगों की टीम होती है और टीम बनाने के बाद में फिर वो काम बांट दिया जाता है। तो जब आप किसी कंपनी में काम करते हैं तो उस पर क्या होता है कि सबकी एक एक रिस्पॉन्सिबिलिटीज दी जाती हैं और वहाँ पे मालिक साथ में आपके नहीं बैठता है कि आपको जो टीम दे दी गई है उसमें सुपरवाइजर होता है, मैनेजर होता है, इंचार्ज होता है, फोरमैन होता है, इस तरह के बहुत सारे लोग होते हैं जो काम को देखते हैं आपके। और उसके बाद वो रिपोर्ट जो भेजते हैं तो डायरेक्ट कंपनी के सीईओ होते हैं, सीईओ होंगे, डायरेक्टर एचआर होंगे, इस तरह के बहुत सारे लोग होते हैं जो ऑपरेशन मैनेजर होते हैं, उनको जो है रिपोर्ट दी जाती है और फिर वो जाके मालिक के साथ में बैठ के वो लोग शेयर करते हैं पूरा डेटा को। तो एक तो ये चीज़ हो गई। और सोल प्रोप्राइटरशिप में क्या होता है कि अगर आप किसी कंपनी में काम कर रहे हैं तो उसके मालिक को डायरेक्ट आपको रिपोर्ट करना होता है, और या तो उनके जो टीम मेंबर्स होते हैं, बहुत अगर छोटी कंपनी सोल प्रोप्राइटर में, तो आपके डायरेक्ट कनेक्शन होते हैं मालिक से, और अगर वही कंपनी बड़ी हो जाती है तो उसमें बहुत सारे लोग आ जाते हैं, उसी में रिपोर्ट आपको करना होता है हायरार्की। तो बिल्कुल सेम चीज़ यही ये भी है कि सऊदी में जो कंपनीज होती हैं कि शिरका कंपनी अगर है तो शिरका कंपनी मतलब हो गई, कई सारी कंपनी ऐसी होती हैं कि जो आपको ऑन टाइम सैलरी दे देती हैं, जो काम बताया गया वो काम दे देती हैं, और जो प्रोजेक्ट बताया गया उसी प्रोजेक्ट पे काम कराते हैं। लेकिन सप्लायर कंपनी जो होती है, सप्लायर में मैं आपको बता दूं कि वहाँ पे होता क्या है, जब आपको यहाँ पे ले जाते हैं तो वहाँ बहुत बड़े-बड़े प्रोजेक्ट होते हैं और अलग-अलग प्रोजेक्ट होते हैं। तो किसी एक एग्जांपल अगर मैं बात करूं कि अगर आप फर्नीचर कारपेंटर हैं या शटरिंग कारपेंटर हैं या इलेक्ट्रीशियन हैं या तो आप एसी टेक्नीशियन हैं और आप सप्लायर कंपनी में चले गए हैं, तो उसमें होगा क्या कि वो आपको कुछ दिन दो महीने के प्रोजेक्ट पर डालेंगे और दो महीने का प्रोजेक्ट जब खत्म हो जाता है तो फिर आपको बुला लेंगे वापस, और जब तक प्रोजेक्ट नहीं मिलता है तब तक आपको बैठना पड़ता है। और कई सारी ऐसी बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं जो बैठा के भी, सप्लायर कंपनी की मैं बात कर रहा हूँ कि बैठा के भी पैसे देती हैं, सैलरी देती हैं, मतलब आपके पास में अगर एक महीने काम नहीं है तो आपको एक महीने पैसे देंगी। लेकिन बहुत सारी इस तरह कंपनीज होती हैं जो छोटे-छोटे सप्लायर्स होते हैं, उनका टारगेट क्या रहता है कि अगर आपके पास काम है तो वो आपको सैलरी देंगे प्रोजेक्ट पे काम करवाने के बाद। लेकिन अगर आपके पास काम नहीं है तो वो लोग फिर क्या करते हैं कि इंटरव्यू दिलवाते रहते हैं, बड़े-बड़े जो प्रोजेक्ट आते हैं उस पर आपको भेजते हैं, या तो इंटरव्यू करवाते हैं, फिर अगर इंटरव्यू पास हो जाते हैं और दूसरी कंपनी में आपको प्रोजेक्ट मिल जाता है तो फिर आपकी सैलरी स्टार्ट हो जाती है। तो ये आपको एक बड़ी कंपनी में जो बड़े सप्लायर्स वगैरह होते हैं उसमें फ़ायदा भी है, और छोटे सप्लायर जो होते हैं उसमें ये नुकसान भी है। और दूसरी बात ये आती है कि मुसस्सा कंपनी की, जिसमें आपका जो कफील होता है, जो जो मालिक होता है वो बुलाता है आपको, और वो क्या करता है कि बड़े-बड़े सप्लाई जो मुसस्सा कंपनी है वो बड़ी भी होती है और जो मुसस्सा कंपनी बहुत छोटी भी होती है, जिसमें चार ही लोग काम करते हैं, और वो चार लोग क्या होता है कि प्रोजेक्ट पे काम करते हैं और वो प्रोजेक्ट एक कंपनी के अंदर में आता है, वो कंपनी को उसको कंप्लीट करके देती है। तो क्या होता है, मालिक को चाहिए होते हैं दो चार दस लोग, तो इसलिए वो बाहर से बुलाते हैं और अलग-अलग तरीके के टेक्निकल कैटेगरी के लोग बुलाते हैं। मालिक का ये है काम कि मालिक आपको काम देगा और वो प्रोजेक्ट आपसे खुद करवाएगा, खड़े होकर करवाएगा। और कई बार ऐसा होता है कि मुसस्सा अगर बहुत अच्छा नहीं हुआ तो वो बुलाता है इलेक्ट्रीशियन में और डाल देता है प्लम्बिंग हेल्पर में, या तो एसी टेक्नीशियन में बुलाता है, तो फिर क्या करने लगता है, इलेक्ट्रीशियन के साथ हेल्पर में डलवा देगा जब काम नहीं होता है। तो इस तरह की चीज़ें होती हैं मुसस्सा कंपनी में भी, और बहुत सारे मुसस्सा बहुत इस तरह के भी हैं कि जो आपको बुलाते हैं जिस काम के लिए, उसी काम में दो साल तक प्रोजेक्ट जो दिया जाता है उसी में लगाए रहते हैं। तो आपको ये चीज़ जाननी है कि मुसस्सा कंपनी और सप्लायर कंपनी और शिरका कंपनी क्या है कि शिरका कंपनी एक तरीके से यहाँ पे इंटरनेशनल लेवल की कंपनी भी होती है कि जो अलग-अलग कंट्रीज में भी होती है और जिस कंट्री में आप जा रहे हैं वहाँ पे भी होती है, मतलब उसकी ब्रांचेज अलग-अलग होती हैं। जो मैंने आपको बताया कॉर्पोरेट लेवल की कंपनी हो गई, तो ये वहाँ पे भी होती हैं। तो वो शिरका कंपनी में अगर कोई पहुंच जाता है और आपके सामने में अगर नाम लूँ तो बड़ी से बड़ी कंपनीज जिनके अंडर में काम करते हैं आप, तो वहाँ पे क्या होता है कि मालिक कहीं आपको नज़र नहीं आएगा। और वो कंपनी में क्या होता है, हर कोई आपके सीनियर भी होते हैं, उनको भी अपने नौकरी का खौफ होता है। वहाँ के लॉ जो होते हैं वो उनके लिए भी बने होते हैं, आपके लिए भी बने होते हैं, इसलिए उनको भी डर होता है, इसलिए उनका प्रेशर नहीं रहता है आपके लिए कि काम का इतना करना है उतना करना है। आपकी आठ घंटे की ड्यूटी, आठ घंटे में आपने काम कंप्लीट करना है और जो सुपरवाइजर का काम है वो आपसे आठ घंटे में वो काम करा लेगा आप, आपसे। तो ये चीज़ आ जाती है सामने कि जब आपका सुपरवाइजर आपके अंडर साथ में काम करता है तो उसको भी अपनी सैलरी का डर होता है, उसको भी अपनी नौकरी का डर होता है, इसलिए वो प्रेशर और या तो दबाव डाल के या तो आपको मार पीट के काम नहीं कराता है। तो ये चीज़ होती है कि शिरका कंपनी में ये फ़ायदा हो कि सब लोगों को अपनी अपनी नौकरी का खतरा भी रहता है और कई सारे ऐसे लोग भी होते हैं जो JobSeekers होते हैं कि जो जाते हैं किसी कंपनी में और वो डर के मारे वहां से भागने लगते हैं। मैं आपको ये भी बता दूं कि तीन महीने का प्रोबेशन पीरियड होता है। तीन महीने के प्रोबेशन पीरियड में क्या होता है कि डॉक्यूमेंटेशन का प्रोसेस होता है। डॉक्यूमेंटेशन का जो प्रोसेस होता है, तो जैसे ही आप अपनी कंट्री में एंट्री करते हैं, किसी कंट्री में जहाँ जॉब के लिए जा रहे हैं, तो वहाँ पे आपका मेडिकल स्टार्ट हो जाता है, मेडिकल होता है, फिर आपका इकामा वगैरह बनता है। और अगर आप किसी कैटेगरी के हैं, जैसे ड्राइवर की बात कर लूँ, तो फिर लाइसेंस अप्लाई होने लगता है, उसके लिए ट्रेनिंग भी दी जाती है। ट्रेनिंग के बाद में आपका टेस्ट होता है, फिर टेस्ट के बाद में आपका लाइसेंस बनता है, जिसके लिए कभी कभी दो बार या तीन बार ट्रायल भी होता है। और वो टेस्ट जब आप पास कर लेते हैं तो आपका लाइसेंस बन जाता है, और नहीं बनता है तो कई कंपनी ऐसी हैं कि जो वो वापस भेज देती हैं, क्योंकि जब लाइसेंस नहीं बनेगा तो आप कंपनी के लिए काम के नहीं है। तो जब भी कभी जाएं, किसी भी कंट्री में जाएं और अच्छी कंपनी में आप जा रहे हैं, तो ये ना देखें कि बहुत अच्छी कंपनी है, आप अपना टेस्ट भी यहाँ से करा के जाएं। वैसे भी अब आपको बता दें हम कि यहाँ अगर आप टेस्ट के लिए जाते हैं, कहीं पे भी मेडिकल टेस्ट के लिए जाते हैं या आपका अगर वीज़ा लगता है, तो अब एम्बेसी की तरफ से एक नया अनाउंसमेंट आया है कि आप जो ड्राइवर या हेल्पर की कैटेगरी अगर नहीं है तो यहाँ पे आपको टेस्ट सर्टिफिकेट सबमिट करना होता है। मतलब कहने का वीज़ा लगने के पहले आपको एक टेस्ट कराना होता है और टेस्ट कराने के बाद में वो सर्टिफिकेट जो है वो सबमिट करेंगे, तब जाके मुफा अपडेट होता है और फिर जाके उसी कैटेगरी में वीज़ा लगता है। पहले ऐसा नहीं होता था। पहले क्या था कि पहले आप कोई भी कैटेगरी में अगर आप टेस्ट करा रहे हैं तो टेस्ट सेंटर कोई भी होता था, अलग अलग टेस्ट सेंटर में जाके आप टेस्ट करा लेते थे। लेकिन यहाँ पर्टिकुलर दिल्ली में है या मुंबई में है तो टेस्ट सेंटर जो है डिसाइड किए गए हैं। और लिस्ट जो है मैं आपको वो भी बता दूं कि नीचे लिंक दिया हुआ है, वहां पे जाके क्लिक करेंगे, सारी कैटेगरी के आपको टेस्ट भी मिल जाएंगे। तो वो टेस्ट कराने के बाद ही अब आपका वीजा लगेगा। तो ये भी अपडेट मैं आपको दे देता हूँ इसी वीडियो में। अब दूसरी बात ये बता दें कि जो सप्लायर और मुसस्सा और शिरका कंपनी की मैं बात कर रहा हूँ, तो अगर आपको बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, शिरका कंपनी जिनका फीडबैक बहुत अच्छा मार्केट में, तो आपको पहचानना कैसे है? पहली बात तो उस कंपनी के बारे में गूगल में डालना है। गूगल में आपको रिव्यू सेक्शन में जाना है। रिव्यू सेक्शन में जाएंगे तो आपको बहुत सारे रिव्यूज़ मिलेंगे, मतलब फीडबैक मिल जाएंगे। और फीडबैक क्या होता है कि वहाँ पे कई सारे लोग अरबी में भी लिखते हैं, कई सारे हिंदी इंग्लिश में सब में लिखते हैं। तो कन्वर्ट करने का भी एक ऑप्शन आता है। गूगल में ही जाएंगे तो ट्रांसलेशन करके एक गूगल में टाइप करेंगे तो हिंदी टू इंग्लिश या तो इंग्लिश टू हिंदी या तो अरबिक टू हिंदी करेंगे तो आपको रिव्यू पढ़ने में आ जाएगा, समझ में आ जाएगा कि ये कंपनी कैसी है, यहाँ पे सैलरी टाइम से मिल रही है नहीं मिल रही है, यहाँ के जो एम्प्लॉयज़ है वो हैप्पी है या नहीं है। तो बहुत सारी इस तरह की कंपनीज होती हैं जो सप्लायर होती हैं जिनके रिव्यूज़ आप देखेंगे तो यहाँ पता चलता है कि वो कंपनी अच्छी नहीं है, उस कंपनी में सैलरी टाइम से नहीं मिल रही है, या तो एम्प्लॉयज़ को काम नहीं कराया जा रहा सही से, या तो एम्प्लॉयज़ के ऊपर प्रेशर ज़्यादा डाला जा रहा है, या जो काम के लिए बुलाया था वो काम नहीं दिया जा रहा है, किसी और काम में डाला जा रहा है। और इसी तरह से, लेकिन मैं आपको बता दूं कि मुसस्सा कंपनी आपको शायद गूगल में नहीं मिलेगी क्योंकि ये ऑनलाइन नहीं होती है। प्रोप्राइटरशिप में कंपनी क्या होता है कि एक मालिक अपने अंडर में सारे रजिस्ट्रेशन वगैरह करा के और आपको बुला लेता है, लेकिन वो कंपनी ऑनलाइन नहीं होती है। तो ऑनलाइन न होने की वजह से शायद आपको गूगल में नहीं मिल पाता है, आप अगर ढूंढना चाहेंगे तो भी शायद ना मिले। लेकिन अगर शिरका कंपनी है तो वो आपको ऑनलाइन मिल जाती है। तो इस तरह की जो शिरका है, सप्लायर भी है कई सारी, तो वो भी कंपनी आपको ऑनलाइन मिल जाती है। तो इनके फीडबैक आपको पहले देख लेने हैं, गूगल में अगर फीडबैक अच्छा है तो आप जा सकते हैं, और अगर गूगल में फीडबैक नहीं अच्छा है तो आप तब जाएं जब कोई अच्छी कंपनी आपको मिल जाती है। तो आज मैं आपको बता दूं कि ये डिफरेंस शायद आपको नहीं पता था कि मुसस्सा और शिरका और सप्लायर में फ़र्क क्या होता है। तो आज ये बातें आपके दिमाग में क्लियर हो गई होंगी। और जो एजेंसीज़ हैं वो एजेंसीज़ बहुत सारी ऐसी होती हैं कि जो इस बात को लेकर परेशान होती हैं कि वो शिरका, मुसस्सा, सप्लायर, तो जब वीज़ा लगता है तो उनके पहले कैंडिडेट को ये क्लियर किया जाता है कि आपका सप्लायर का वीज़ा लगेगा या शिरका वीज़ा लगेगा या नहीं लगेगा या मुसस्सा का वीज़ा लगेगा, क्योंकि जब वीज़ा में लिख के आता है तो उसमें मुसस्सा लिखा रहता है या तो शिरका लिखा रहता है, और या तो किसी कफील के अंडर में वीज़ा होता है तो कफील का नाम लिखा रहता है, वहाँ पे कैंडिडेट परेशान हो जाता है, कैंडिडेट को लगता है किसी कंपनी का नहीं है अगर वो शिरका नहीं लिखा रहता है, लेकिन शिरका लिखा रहता है तो कैंडिडेट सोचता है कि नहीं शिरका कंपनी है। तो वहाँ पे एजेंसीज के साथ भी जो दिक्कत होती है तो वो पहले ही अगर क्लियर कर दें तो शायद वीज़ा लगने के बाद में उनको ये प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी कैंडिडेट नहीं जा रहा है। अगर वो पहले से क्लियर कर देंगे, सारी चीज़ें आप डिटेल में क्लियर करेंगे तो ये आपके लिए भी बेनिफिट है, एजेंसीज के लिए भी, और कैंडिडेट भी बहुत आसानी से इस बात को समझ के और बाद के परेशान नहीं करेगा जब वीज़ा लग जाता है तब, क्योंकि जब वीज़ा लग जाता है तब क्लाइंट भी शायद उसी कैंडिडेट को एक्सेप्ट करता है जिसका वीज़ा लगा है, और वो एजेंसी अगर कैंसिल करती है वीज़ा तो एक नेगेटिव इंप्रेशन जाता है क्लाइंट के पास में कि ये क्यों कैंसिल किया गया। फिर आपको बहाने बनाने पड़ते हैं, या तो वो एक्सीडेंट हो गया या तो मेडिकल अनफिट हो गया, या उसमें कैंडिडेट जो है पैसे देने को भी तैयार नहीं होता है कि उसको झूठ बोला गया है। तो एजेंसीज जो है वो सारी चीज़ें क्लियर कर दें पहले कि ड्यूटी कितनी है और उसमें कॉन्ट्रैक्ट कितना है, काम क्या है और उसका वीज़ा किस चीज़ का लगेगा। आखिरकार ये पहले अगर क्लियर हो जाती है फिर कोई दिक्कत नहीं होती है। और जो कैंडिडेट्स हैं उनको ये बात जान लेना है कि गूगल में अगर जाएंगे तो रिव्यूज़ मिल जाएंगे, और व्हाट्सएप बहुत सारे ग्रुप्स हैं, फेसबुक भी बहुत सारे ग्रुप्स हैं जिसमें अगर आप कंपनी का नाम डालते हैं तो भी कंपनी के फीडबैक आ जाते हैं और लोग भी जो है वो आपको सपोर्ट करते हैं उस चीज़ के लिए कि अच्छी कंपनी है या नहीं।
और बाकी अगर आपको कोई और प्रॉब्लम हो रही है इस तरह की कंपनी से रिलेटेड या जॉब से रिलेटेड या सैलरी से रिलेटेड या कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड या वहाँ के कफील या जो मुदीर है या तो वहाँ पे जो मालिक है, अगर किसी तरह की प्रॉब्लम आ रही है तो आप वहाँ अगर फंस गए हैं तो उसमें से निपटना कैसे, निकलना कैसे है, इस तरह की अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो इसके लिए भी मैं अलग वीडियो बना दूंगा। फिलहाल कमेंट ओपन है तो कमेंट में मुझसे बात कर सकते हैं, पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा रिप्लाई करने की। तो चलिए मिलता हूँ कुछ और वीडियोस के साथ में, तब तक के लिए ध्यान रखें अपना, टेक केयर, जय हिंद।